अरहंत वीतराग परमात्मा निर्ग्रंथ सतगुरुदेव आगम वाणी को भाव वंदन। सृष्टि के समस्त षट जीवनिकाय से प्रतिपल प्राप्त हो रहे सहयोग के लिए आभार, आभार, आभार। जय हो। ये सृष्टि सतत प्रवाहमान है और इस सृष्टि के साथ-साथ हमारा जीवन भी तो सतत प्रवाहित हो रहा है। हम प्रतिपल गति कर रहे हैं। गति भावों से, विचारों से, भाषा से और शरीर से भी। हम अपने इस जीवन में किस प्रकार गतिशील हो कि हम सब अपने इष्ट लक्ष्य को प्राप्त कर सकें। जीवन कहा भी गया तो है कि लाइफ is a flow. कई बार कहा जाता है फ्लो विद द विंड्स। इस सब का अर्थ क्या? अर्थ मात्र इतना कि हम क्षण में उपस्थित रहें, हम क्षण में जागृत रहें। जीवन में किसी भी क्षेत्र में गति करते हुए हम ये ध्यान रखें कि हमारे भीतर उस गति का प्रयोजन स्पष्ट हो, और जब प्रयोजन स्पष्ट हो कि हमें किस दिशा में जाना है, जैसे कि एक लड़के को या एक लड़की को अपने लिए जीवन साथी का चुनाव करना है, तो प्रयोजन स्पष्ट हो कि मुझे जीवन साथी का चुनाव करना है, या किसी को अपने लिए सब्जेक्ट्स का चुनाव करना है, किसी को अपने लिए करियर का चुनाव करना है, या किसी को अपने अंतर में उतरने के लिए, अपनी उस आध्यात्मिक यात्रा के लिए सही मार्ग का चुनाव करना है। प्रयोजन स्पष्ट हो कि हम किस तरफ क्यों गति कर रहे हैं। क्यों अगर क्लियर हुआ, when the why is clear, how will happen? तो why clear होना जरूरी है, प्रयोजन, पर्पस स्पष्ट होना जरूरी है। और उसके पश्चात हम आलंबन लें। आलंबन किसका? ज्ञान, दर्शन और चारित्र का। ज्ञान यानी जानना, हम जाने, हम अपने दर्शन की शुद्धि करें और उन अधिकारी गणों से जिस भी क्षेत्र में हम गति करना चाह रहे हैं वहां के अधिकारी जनों से हम आलंबन लें। और आलंबन का अर्थ ये नहीं है कि डिपेंडेंसी हो, फर्क है दोनों में, निर्भरता नहीं है।
आलंबन है। आलंबन यानी उनके अनुभव का, उनके ज्ञान का, उन्होंने जो बोल दिया वो सही ही हो और हम वैसे ही गति करें, ये भी आवश्यक नहीं, क्योंकि उनके भीतर की बनावट अलग थी। हाँ, उन्होंने जाना, वो हमको भी जान रहे हैं और हमें एक दिशा दे रहे हैं हमारी बनावट के अनुरूप, लेकिन हम भी अपने भीतर झांक कर देखें कि क्या उस रास्ते पर चलते हुए हम एज it is हम क्रिया कर रहे हैं, हम उस पर चल रहे हैं, हम जान रहे हैं, हम देख रहे हैं। क्योंकि कई बार ये है कि ज्ञानी गुणी जन हमें दिशा निर्देश जिन शब्दों में या जिस रूप में दे रहे हैं, हो सकता है हम अपना दिमाग चलाकर उसको एज it is ना ले पाएं। तो ध्यान रहे कि हम ज्ञानी गुणी जनों की बात को निष्पक्ष होकर सुने, जाने और फिर उसे अप्लाई करें। वहां हमारा दिमाग ना चल रहा हो। और आलंबन के बाद हम ये ध्यान रखें कि जो कुछ समझ, जो दृष्टि हमारे भीतर ये विकसित हो रही है, हम किसी तरह का कोई डिस्टर्बेंस अपने आसपास क्रिएट नहीं कर रहे हैं। ऐसा ना हो कि हमारा प्रयोजन स्पष्ट हो गया और हम अवसर का वेट ही ना करें, हम कहीं भी जाकर कुछ भी शुरू कर दें। तो काल की भी शुद्धि हो। हम ये ज़रा चेक करें कि हम किस तरह से कब किस अवसर का उपयोग कर रहे हैं। मार्ग का चुनाव करें। ध्यान रहे वो चुनाव इस रूप में हो कि हम प्रतिपल खुद को योग्य बनाते जाएं। आखिर इस जीवन का इष्ट लक्ष्य एक ही तो है, अरहत होना, योग्य होना, अपनी योग्यताओं को उजागर करना। योग्यताओं को उजागर करने का एक तरीका ये भी है कि हम ये जानते चले जाएं कि हमारी कमजोरियां क्या हैं, हमारे भीतर के अभाव क्या हैं, हमारी गलतियां क्या है। जैसे जैसे हम अपनी मिस्टेक्स को, अपनी इन अभावों को, अपनी इन गलतियों को, अपनी कमज़ोरियों को, अपनी शॉर्टकमिंग्स को, अपने फॉल्ट्स को जानते जाएंगे, वैसे वैसे जानकर उन्हें दूर करने का हम पुरुषार्थ कर पाएं और इसी रास्ते हम योग्य हो पाएं। योग्य कैसे होना? हम बार-बार ये सुनते तो हैं कि जो भी हम अध्ययन कर रहे हैं, जो भी हम करियर के लिए प्रैक्टिस कर रहे हैं, सो कॉल्ड इंटर्नशिप कर रहे हैं, सो कॉल्ड हम लोग सेशंस ले रहे हैं, मोटिवेशनल सेशंस ले रहे हैं, ज्ञानी गुरुजनों के हम व्याख्यान सुन रहे हैं, प्रवचन सुन रहे हैं, किताबें पढ़ रहे हैं, बहुत सारी चीज़ें हम अपने भीतर वो गैदर कर रहे हैं, तो क्या हम इससे योग्य हो रहे हैं?
हमारे भीतर जानकारियों का भंडार तो है, जैसे कि हर व्यक्ति जानता है प्रेजेंट में जीना चाहिए, लेकिन क्या हम वाकई प्रेजेंट में जी पाते हैं? हम सभी जानते हैं कि हमें सदैव अपने जीवन के प्रति एक विधेयात्मक दृष्टिकोण अपनाना चाहिए, किसी प्रकार की कोई नकारात्मकता नहीं, हर उपस्थित बाधा हमारे लिए अवसर है। ये सारी चीजें हम जानते हैं, हम इनके बारे में जानते हैं। क्यों? क्योंकि रोजाना सौ इमेजेस आती हैं हमारे व्हाट्सएप पर, हमारे सोशल मीडिया पर, हम डाउनलोड करते हैं और फिर फॉरवर्ड करते हैं। ध्यान देना, जब तक आप उसे डाउनलोड नहीं करते तब तक आप उसे फॉरवर्ड भी नहीं कर सकते। लेकिन जीवन में हम ये काम नहीं करते, जीवन में हम ये काम नहीं करते। हमारे सामने चीज आई, हमने दूसरों को बताया, बहुत अच्छा लगा, ये हुआ वो हुआ, लेकिन जब वाकई बाधा आई तब हमने क्या किया? तब हम स्वयं उस बाधा से रूबरू नहीं होना चाहते। हम चाहते हैं बाधाएं आए ही नहीं, और उस बाधा के क्षणों में या रुकावट के क्षणों में हम डिप्रेस हो जाते हैं, उदास हो जाते हैं, और हमारी जो गति एक दिशा की ओर अग्रसर थी, हमारे खुद के विकास की दिशा की ओर अग्रसर थी, ग्रोथ की ओर थी, वो कहीं ना कहीं हम मोड़ लेते हैं। हम इधर उधर ढूँढने लग जाते हैं कि भैया इस बाधा से हमें दूर कैसे होना। तो योग्य होने के लिए एक रास्ता बताया गया हमें, सूत्रों में कहा गया कि यत्नावान होना। यतना जैन दर्शन का एक शब्द है। यतना यानी जिसे हम आज की अंग्रेजी में कह सकते हैं अवेयर होना, अटेंटिव होना। हम मात्र अवेयर हो जाएं, अवेयर हो जाएं प्रतिपल कि हमारा मन क्या सोच रहा है, हमारे मुंह से, हमारी ज़बान से ये जो शब्द निकल रहे हैं, ये शब्द क्यों निकल रहे हैं, हमसे जो एक्टिविटी हो रही है, जो क्रिया हो रही है, what ever we are doing, ये क्यों हो रहा है। क्या हम अपने समझ से चलते हुए किसी की लाइफ में डिस्टर्बेंस तो नहीं क्रिएट कर रहे हैं? और डिस्टर्बेंस जहां भी हम क्रिएट कर रहे हैं, हम हिंसा कर रहे हैं। तो ये यत्नावान कैसे होना? Virat गुरुजी बड़ा प्यारा सूत्र देते हैं। वो कहते हैं बच के चलो, जग के चलो और हंस के चलो।
जब हम मार्ग का चुनाव कर रहे हैं अपने जीवन को दिशा देने के लिए, अपने इष्ट लक्ष्य तक पहुंचने के लिए, तो क्या कहा कि बच के चलो। किससे बच के चलो? उस मार्ग में आने वाले लुभावने लालच से। फॉर एग्जाम्पल, आप एक सिटी से दूसरी सिटी अगर ड्राइव पर जा रहे हो, वो रास्ता आप हार्डली थ्री टू फोर आवर्स में कंप्लीट कर सकते हो, लेकिन रास्ते में एक मोटेल दिखाई दे गया, बड़ा खूबसूरत है, रुक गए। फिर एक रेस्टोरेंट दिखाई दे गया, अरे वाह, यहाँ पर चाइनीज मिल रहा है, मेरा तो फेवरेट फूड है, बहुत टेस्टी है, मैंने सुन रखा है। फिर रुक गए। फिर आगे गए, अरे इस शहर की कचौड़ी तो बड़ी फेमस है, ये खाए बिना हम कैसे आगे जाएंगे। अजी बहुत थक गए, थोड़ा वॉशरूम के लिए रुक जाएं। वो तीन घंटे का सफ़र कब पाँच छः सात घंटों में बदलेगा हमें पता ही नहीं चलेगा। ये तो एक रोड की बात हुई, लेकिन जीवन में भी इस तरह के बहुत सारे लालच आते हैं। आप जब अपने इष्ट लक्ष्य तक पहुंचने वाले होते हो, लास्ट मोमेंट तक ऐसे आकर्षण, अट्रैक्शंस आते हैं, तो क्या कहा? बच के चलो। ना सिर्फ अट्रैक्शन से, कई बार ऐसे अवसर भी आएंगे जहां आपके भीतर से विरोध उठेगा, तब क्या करो? विरोध करो ना। Virat गुरु जी हमेशा ये बात कहते रहे और बार बार उन्होंने टकोर दी हमें इस बात की कि कर सको तो किसी का सहयोग करो, विरोध का अवसर आए बच के निकल लो। आप बोलोगे ऐसा कैसे, हमारी आंखों के सामने अन्याय हो रहा है, हम चुप कैसे रह सकते हैं, हमें तो बोलना ही पड़ेगा, हम नहीं बोलेंगे तो कौन बोलेगा। बच्चे कॉलेज में पढ़ते हैं, देखते हैं कि कोई एक दो गुटों में झगड़ा हो रहा है, चले जाएंगे बीच में, और चले जाएंगे तो उस झगड़े में निपटेंगे नहीं, वो कहीं उस झगड़े को निपटा पाने में सक्षम भी नहीं हो पाएंगे, लेकिन उस झगड़े में घुस जाएंगे। और घुसेंगे तो क्या होगा, या तो प्रैक्टिकल्स मिस होंगे या उनकी क्लासेस मिस होंगी। इसी तरह से आप देखिए परिवारों में, रिश्तेदारों में अक्सर आपस में कोई बात नहीं होती, लेकिन किसी तीसरे व्यक्ति के जीवन में कुछ हो रहा है और हम जाएंगे, अपनी भाषा भी हम, भाषा से भी हम बोलेंगे, अपने विचारों से भी हम अपने विचार कह देंगे और उसमें इंडल्ज हो जाएंगे। क्यों? क्योंकि हमें लगता है हमारा फ़र्ज़ है। ज़रा चेक करना, जब कभी भी ऐसा अवसर आए कि आपकी ड्यूटी है क्या, आपको जो अन्याय प्रतीत हो रहा है, हो सकता है वो अन्याय ना हो।
वो न्यायपूर्ण हो, बिना पूरी बात जाने जब भी ऐसा कोई अवसर आए बच के निकल लो, वरना आपकी गति बाधित होगी। आप हाईवे पर जा रहे हो, कोई एक्सीडेंट हो गया है, अभी आप कहोगे महाराज साहब ये तो मानव धर्म है। बिल्कुल, अगर आप वाकई रुक कर, अगर आप एक डॉक्टर हैं, आप वाकई रुक कर उस एक्सीडेंट में जो विक्टिम्स हैं आप उनकी मदद कर सकते हो, रुकिए, उनकी मदद कीजिए, अपनी सेवाएं दीजिए, कर सको तो सहयोग करो, सेवाएं दीजिए, अन्यथा रुक कर खाली तमाशाई बनकर आप सिर्फ और सिर्फ अपनी गति बाधित करोगे। ध्यान रहे, ये जो गति है हमारी भावों की, मन की, भाषा की और हमारे डेली रूटीन जीवन की भी। किसी का कॉल आता है, हम बहे चले जाते, बातें करते चले जाते और बातें भी खुद की नहीं। ऐसा उस पूरी बातचीत में कहीं कुछ नहीं है जिससे आपने 0.0001% भी ग्रो किया हो। तो हम क्यों इंडल्ज हुए? बच के चलें, बच के चलें। मार्केट में भी देखिए, कई लोग जब अपनी सीट पर बैठते हैं प्रोफेशन में, कार्य क्षेत्र में, तो बहुत सारी बातें आती है। मार्केट में क्या हो रहा है, शेयर मार्केट में क्या हो रहा है, स्टॉक मार्केट में क्या हो रहा है। अभी अगर आपका इन्वेस्टमेंट शेयर मार्केट में नहीं है, स्टॉक मार्केट में नहीं है, तो स्टॉक मार्केट का इंडेक्स कितना भी ऊपर और नीचे चढ़ा हो, आप क्यों दुखी होते हो? मार्केट है, फ्लो है, ऊपर और नीचे तो लगा रहेगा, और अगर ऊपर नीचे नहीं लगा रहेगा तो गति कहां से होगी? तो जरा ध्यान दें, जो विषय हमसे संबंधित नहीं है उस पर ध्यान भी ना दें, बच के चलें, बच के चलें। हमारे घर के बाहर कोई गाड़ी आकर रुकती है, अगर किसी को हमारे घर में आना होगा वो दरवाज़ा बजाकर, डोरबेल बजाकर एंटर हो जाएगा। अन्यथा ये क्यों ध्यान रखना कि वो गाड़ी कहाँ से आके रुकी है, किसको पूछ रही है, नंबर प्लेट कहाँ की है, उसमें कौन है, कितने लोग हैं, क्या लेना देना। लेकिन नहीं, हम लोग अनावश्यक रूप से इन सब में इंडल्ज होते रहते हैं, आरंभ करते रहते हैं। जी, इसे ही आरंभ कहा गया और यही हिंसा का मूल है। ध्यान रहे, बच के चले, चाहे विरोध का अवसर हो, चाहे अनावश्यक हो, कुछ भी हो, अगर वो सब्जेक्ट, वो विषय, वो व्यक्ति, वो भाषा, वो शब्द हमारे जीवन को गति नहीं दे पा रहे हैं, एक सम्यक दिशा सम्यक गति नहीं दे पा रहे हैं, बच के चलें। और हाँ, ये भी ध्यान रखें कि आप ना तो स्वयं डिस्टर्ब हो, ना आपकी चर्या से किसी और को डिस्टर्बेंस हो। जैसे कई बार होता है कि हम घरों में जैसे, अ, कुछ लोग ध्यान कर रहे हैं, सामायिक कर रहे हैं, या बच्चे डांस कर रहे हैं, कोई भी एक्टिविटी हो, आप किसके लिए कर रहे हो? स्वयं के लिए। तो ज़रा ध्यान दें कि आप ऐसी कोई भी एक्टिविटी कर रहे हो, आप किसी को डिस्टर्ब नहीं कर रहे हो। जब बच्चे तेज़ म्यूज़िक लगाकर डांस कर रहे हैं, खुद को इजी करने के लिए, खुद के दिमाग का कचरा बाहर निकालने के लिए, तो ध्यान दें कि वो आवाज़ किसी और को तो डिस्टर्ब नहीं कर रही है। हाँ, आवाज़ तेज़ है और आपने जाकर अपने घर के अन्य सदस्यों से पूछ लिया कि क्या मैं थोड़ी देर के लिए ये चला सकता हूँ म्यूज़िक, तो ज़रूर, अगर वो हाँ बोले तो ज़रूर चलाइए। अगर वो कहते हैं कि प्लीज़ इससे हमें डिस्टर्बेंस हो रहा है, तो ना चलाएं। अब इसी तरह से आप देखिए, कई बुजुर्ग लोग जहाँ छोटे घर हैं वो घर में बैठकर सामायिक कर रहे हैं। अब सुबह सुबह का समय है, वो ड्राइंग रूम में बैठकर सामायिक कर रहे हैं या ऐसी जगह पर बैठकर सामायिक कर रहे हैं जहां सभी सदस्यों का आवागमन है। सुबह सुबह जो घर के लोग हैं उनकी आदत है, कोई न्यूज़पेपर पढ़ रहा है, कोई न्यूज़ देख रहा है, बच्चे हैं तो वो सुबह सुबह ज़ोर ज़ोर से बोल रहे हैं, स्कूल जाना है, ऑफिस जाना है, घर में मेड आई है, गृहिणी आई है। अब वो जो सामायिक कर रहे हैं या ध्यान कर रहे हैं वो बार बार बोले, श्श, धीरे बोलो, मुझे डिस्टर्ब हो रहा है, श्श, धीरे बोलो, मुझे डिस्टर्ब हो रहा है। हकीकत में देखा जाए तो वो सबकी गति को डिस्टर्ब कर रहे हैं, जो एक स्वाभाविक गति है उसको डिस्टर्ब कर रहे हैं। आपको सामायिक करनी है, आपको ध्यान करना है, आप एक ऐसी जगह जाकर बैठें जहां आपके बैठने से किसी के भी स्वाभाविक गति में कोई डिस्टर्बेंस ना हो। आप भजन गा रहे हैं सुबह सुबह, अच्छी बात है, आपको अच्छा लगता है, आपके दिन की शुरुआत बहुत अच्छी होती है, लेकिन हो सकता है कि सुबह सुबह घर के अन्य सदस्य अपने अपने कार्य क्षेत्र पर पहुंचने के लिए तैयार हो रहे हो और उन्हें उस भजन से डिस्टर्बेंस हो रहा हो। गुरुजी कहते भी हैं कि अगर डिस्टर्बेंस हो रहा हो तो मैं गावूं ना गाना, मैं गावूं ना गाना, चाहे वो अच्छी बात ही क्यों ना हो, चाहे वो प्रवचन ही क्यों ना हो। अगर आपको लग रहा है कि मुझे भगवान का नाम लेना है या मुझे सामायिक करनी है, आप किसी ऐसी जगह पर जाकर बैठें जहां आपकी डिस्टर्बेंस ना हो। तो ध्यान रहे, बच के चले और जग कर चले। जग कर चलें यानी प्रतिपल अवेयरनेस रहे, अटेंटिवनेस रहे। आप क्या अपने आसपास के माहौल से अपने अंदर डाल रहे हो।
जैसे हम इसी एग्जाम्पल की चर्चा करें तो हो सकता है सुबह सुबह जो घर की लेडी है वो बहुत ज़ोर से बोल रही है, बच्चों को एक जगह खड़े होकर आवाज़ दे रही है, अपने हस्बैंड को कुछ और कह रही है, मेड को कोई और इंस्ट्रक्शन दे रही है, ड्राइवर को कोई और इंस्ट्रक्शन दे रही है। सभी का एक ही समय है निकलने का और उस एक लेडी को सारे ही मोर्चों पर संभालना होता है। अब आप बोलो कि मैं तो सुबह सुबह भजन कर रही हूँ, वो इतना ज़ोर से क्यों बोल रही है? तो भैया जग कर चलें, बी अटेंटिव, बी अवेयर कि आप कहीं उनको डिस्टर्ब ना करें और वो लेडी जो अपना कार्य कर रही है अगर आप कर सकते हैं तो उन्हें सहयोग करें, और अन्यथा आप ऐसी जगह जाकर बैठें जहां आपके भीतर कोई डिस्टर्बेंस ना हो। आप इतने जागृत हैं कि आप अपने आसपास चल रहे किसी भी डिस्टर्बेंस से डिस्टर्ब नहीं हो पा रहे हैं। अभी हम देखें बॉम्बे जैसे घरों में जहां पर वन बेडरूम फ्लैट्स हैं और अभी इस कोविड पीरियड में सभी लोगों की क्लासेस, ऑफिसेस सब ऑनलाइन हैं। अब उस वन बेडरूम फ्लैट में चार चार पाँच पाँच जनों के ऑनलाइन सेशंस, क्लासेस, ऑफिसेस चल रहे हैं। बड़े आराम से बिना एक दूसरे को डिस्टर्ब किए कैसे वो अपना काम कर पा रहे हैं या उन्हें करना चाहिए। आमतौर पर हम इसी बातों को लेकर लड़ते झगड़ते इरिटेट होते हैं। तो Virat गुरु जी क्या कहते हैं? बी अटेंटिव, बी वेयर, रास्ते को जागृत जंच के चलो। आप देखो कि आप किस जगह पर सो रहे हो, किस जगह पर आप डिस्टर्बेंस क्रिएट कर रहे हो। देखो ना, क्लास में जब बच्चों को टीचर पढ़ाती है वो ये नहीं कहती है listen to me, listen to me, वो बार-बार क्या कहती है? पे अटेंशन। क्योंकि खिड़कियां खुली है, कहीं कोई चिड़िया की आवाज़ आ रही है, बाहर प्ले ग्राउंड है, वहाँ पर कोई दूसरी क्लास गेम खेल रही है, उनके चिल्लाने की आवाज़ें आ रही हैं और टीचर क्या कर रही है, ब्लैक बोर्ड पर कुछ लिख रही है। Black board nowadays it is white board maybe, तो वो उस पर कुछ लिख रही है। तो टीचर बार बार क्या कहती है, पे अटेंशन, पे अटेंशन, अटेंटिव रहो। तो कैसे रहो? जागृत रहो, अटेंटिव रहो। अगर आप, और नोट किया होगा आपने, जो बच्चे क्लास में अटेंटिव रहते हैं उनको घर आकर कुछ पढ़ने की ज़रूरत नहीं होती। जिसका ध्यान, जिसके दिमाग में इधर-उधर की बातें नहीं चल रही है, वो सामने ही ध्यान दे पा रहे हैं। और तीसरी बात गुरुदेव ने कही, हंस कर चलो।
प्रवाह है जीवन का, ऊंच नीच तो आती रहेगी, मुश्किलें भी आएगी, बाधाएं भी आएगी, आखिर आपकी योग्यता को उजागर करना है। देखो ना, सोने को अगर निखरना है तो उसे हथौड़ों की चोट से गुजरना ही होता है। कोयले को हीरे में तब्दील करने के लिए उसको तराशने के पूरे के पूरे प्रोसेस से गुजरना होता है। ये जग जाहिर बात है। अगर एक गंदली नदी है, एक नदी जिसमें बहुत कचरा हो गया है, और अगर उसको अपने प्रवाह को साफ करना है तो क्या करना पड़ेगा? एक बहुत ऊंचे स्रोत से खुद को फेंकना होगा। तो जब पानी ऊंचे जगह से नीचे की ओर बहेगा तो कचरा सब एक जगह रुक जाएगा और पानी का जो साफ पानी है वो आगे बहता चला जाएगा। यानी बाधाएं तो आएगी ही, संकट तो आएंगे ही, लेकिन अगर हम संकटों से आंख चुराना चाहेंगे, संकटों को फेस ही नहीं करना चाहेंगे, उन बाधाओं से गुजरना ही नहीं चाहेंगे, तो हम आगे नहीं बढ़ पाएंगे। तो यत्नवान होने का, योग्य बनने का ये सबसे ज़रूरी सूत्र, हंस कर चलो, कोई बात नहीं, कितनी मुश्किलें आई, स्माइल। आप देखो, एक स्माइल से हंसकर हर संकट का सामना करने से उस संकट आधा रह जाता है। क्यों? क्योंकि आपका will power उसका सामना कर रहा है, आपकी खुशमिजाजी उसको सामना कर रही है। लेकिन अगर हम वहीं दुखी हैं, बदहाल हैं, डिप्रेस्ड हैं, तो हमारा जो will power है या उस समाधान खोजने की, उस बाधा से पार जाने की जो हमारी क्षमता है, उसे हम स्वयं ही कुंठित कर रहे हैं। तो ये तीन सूत्र हम प्रतिपल याद रखें और हमारे जीवन को दिशा दें, चलें कैसे, क्योंकि अगर हम चलते वक्त केवल चल रहे हैं, कुछ और हमारे दिमाग में नहीं है, नो डिस्टर्बेंस एट ऑल, बचकर चल रहे हैं, जग कर चल रहे हैं और हंस कर चल रहे हैं, तो ये चलना ही अपने आप में हमारे जीवन को एक, हमारे जीवन को अपने इष्ट तक ले जाएगा। और ध्यान रहे, जब हम इस तरह जग कर चल रहे हैं तो हम आरंभ नहीं करेंगे, और अगर हम आरंभ नहीं करेंगे तो स्वयं हिंसा नहीं होगी। ये एक समिति, एरिया समिति सद गई तो बाकी की समिति को समझना और साधना बहुत आसान हो जाएगा। और एरिया समिति सद गई तो हमारा जो प्राणातिपात व्रत है वो स्वयमेव सद गया, क्योंकि हम डिस्टर्बेंस नहीं कर रहे हैं, हम आरंभ ही नहीं कर रहे हैं। और जब हम आरंभ ही नहीं कर रहे हैं तो हम स्वयमेव अहिंसक हैं, हिंसा हमसे हो ही नहीं रही है। तो ध्यान रहे, हम प्रतिपल बच कर चलें, जग कर चलें, हंस कर चलें। ऐसा ही हो। ओम शांति।